हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए ये मोती और क्रिस्टल्स के बीड्स चो है इसका तोरण लेके आए हैं बहुत ही सिंपल है बनाने में मीचे हमने इसमें पंपंप लगाए हैं करते हैं इसको बनाने के लिए कलर का वो लिया है मैंने 200 ग्रैम सिल्वर कलर के मोती लिये हैं आठ नंबर के 618 क्रिस्टल के बीड्स लिए हैं रेड कलर के 188 क्रोशे हूख है मेरा जो पॉइंट पाइमेम का यह यह चलिए शुरुआत करते हैं पंपंद्रा चैन्स बनानी है एक दो ती चार पाच छे साथ आठ नव तस ग्यारा वारा तेरा च्वड़ा पंद्र पंद्रा चैन्स के बाद और दो चैन्स लिए यह और जो चवड़ा नंबर का चैन्स है उसमामें एक डबल कोश्च बनाना है अ कि इसके आगे के जो सारे चैंस है इनके ओपर हैं पर हमएक डबल क्योНе और ह पी तोर हमारे यत पाद्र कैनों के पहला जो चैन्स का है मिलां देखें, पन्दा डवर क्रोशिट मेरी हो गए, अच्छों, यह पन्दा नम्बर का डवर क्रोशिट है, इसके उपर हमें फिर से तीन जैंस बना है इसके उपर हमें एक डवर क्रोशिट बनाना है, एक चैन देना है, निजी का एक डवर क्रोशिट हमें छोलना है, इसके आगे का डवर क्रोशिट है, इसके उपर हमें एक डवर क्रोशिट बनाना है, इसके आगे जो है नेक्स्ट जो तीन डबल क्रोशेट है इनके उपर मैंने तीन डबल क्रोशेट बनाए तीन डबल क्रोशेट बनाए फिर एक चैन ली नीचे का जो एक डबल क्रोशेट है वो मैंने स्कीप कर लिया आगे की जो तीन डबल क्रोशेट है इनके उपर मैंने तीन डबल क्रोशेट परसे मुझे एक chain देना है जो नीचे वाला ये double crochet है इसके चोड़ना है इसके आगे वाली जो तेन double crochet है इनके उपर हमें तेन double crochet बनाना है 2 हो गए यह 3 पिर से हमें एक chain लेना है आगे के जो यह वाला डबल प्रशिर्ट हमें छोड़ना है इसके नीचे इसके आगे के जो तीन डबल प्रशिट है इनके ऊपर हमें एक डबल प्रशिट है 3 देबलक्रुचेट हैं,3 देबलक्रुचेट हैं 3 देबलक्रुचेट हैं,3 देबलक्रुचेट रहें ज्क libro हमें टायम्किल आ सकारगा तटारकर्ण हें तर्ण करने के बात, आगे की जो ये दो डवल प्रोशिट है, इसके उपरा में दो डवल प्रोशिट बनाना है, एक चैन देना है, ये नेक्स्ट वाला डवल प्रोशिट है, इसके उपरा में दवल प्रोशिट बनाना है, फिर से एक चैन देना है, जो आगे का ये डवल प्र याने स्कीप करना है इसके आगे का जो डवल कोशिट है इसके उपर हमें डवल कोशिट बनाना है यहां पर हमें एक डवल कोशिट बनाना है यहां पर भी एक डवल कोशिट बनाना है फिर से एक चैंग देना है उचे का एक डवल कोशिट स्कीप करना है हमें आगे का जो डबल कोशिट है इसके ऊपर डबल कोशिट बनाना है फिर से 8 जेन बना रहा है जो नेक्स्ट 3 डबल कोशिट है इनके ओर पर हमें एक डबल कोशिट बनाना है यहां पर फिर से हमें 3 जेन्स लेना है एक तो त्यों और टन करने के बाद आगे के जो डबल कोशिट है इनके ऊपर हमें फिर से एक डबल कोशिट बनाना है फिर से एक चैन लेना है यह जो डबल कोशिट है इसके ऊपर हमें एक डबल कोशिट बनाना है अगर आपको दूसरा डिजैन बनाना है तो आप दूसरा भी बना सकते हैं पट्टिका यह जो चैन है इसके ऊपर हमें एक डबल कोशिट बनाना है आगे का यह डबल क्रोशेट है इसके उपर एक बनाना है फिर से एक चैन लेना है यह नीचे वाला एक डबल क्रोशेट स्कीप करना है आगे का जो डबल क्रोशेट है इसके उपर एक बनाना है यह जो एक चैन का है यहाँ पर एक डबल क्रोशेट बनाना है जो नेक्स डबल क आगी की जो तीन डबल प्रोशेट है इनके ऊपर हमें एक यह डबल प्रोशेट बनाना है पिर से हमें तीन चैन लेनी है जो डबल प्रोशेट है इनके ऊपर हमें एक डबल प्रोशेट बनाना है फिर से एक चैन लेना है जो नेक्स डबल प्रोशेट है इसके ऊपर रिपनाना है सबी जाई लेना है आखीрь का चौ दबलक्रोशेट है इसके बाहरेयोट साथ जो गैप है यहां पर आहां महीं एक डबलक को में जाऊ में जो एक डबलक्रोशेट है करना है आंगे कड़वी क्रोशेट है इसकीप उपर एक चैन जो एक तो तीन डड़वी क्रोशेट है इनके उपर हमें एक ड़वी क्रोशेट बनाना है सेम यही पैटन हवें पूरे तोरण के लिए बनाना है हमारी पट्टी बनेगी यही पैटन से बनेगी इस सरसे आपको पट्टी कंपिट करके लेनी है पैटन में पम-पम बनाने के वह लेने हैं इसका एक प्लेन वाला सोरी लेना है और यह डुल्टी करेंए बाट वाला जो है वो लेना है दोनों को इस तरह से रखना है उलका दागा जो है उसको इसके उपर रखें इसे राउंड्स करना है 60 टाइम्स राउंड्स करना है यहां पें नॉट लगानी है सिर्फ इसी तरह से इसके उपर भी हमें द्राके से राम करना है करना है झाल झाल तहसो कि युदर हानु यह दिए सिसमे, युछ जायू ह Lud विए सका गिंग यायू कि भजग होुग बालो गिंग याओे है अवाओ इंग जाल यौ कर दो कि झादा हैं आएसे बादा सकते हैं ना एक दो 2 जो जुँ पर भादा में लोग्यान हैं है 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 और जुँ है आई स्णादाओ को छुट कर द बादा दो 2 जो ज्या है झाल झाल दो तिन नॉट्स लगाने हैं अच्छे से इसको वह में शेप देना चाहिए एक स्था दागे इस है वह में काट देने हैं इस तरह से हमें ये पूंडे कम्पिटिकर के लेना हैं दागे में हमें पहले जो गुंडा है वो डालना है इसका एक्स्ट्रा थेर है वो कट करना है हमें पहले हमें तीन बाइट कलर के जो हमारे सिल्वर के पल है ये मूट्टी ये हमें डालने हैं तीन डालने हैं बाद में एक क्रिस्टल का डालना है फिर से हमें सिल्वर कलर के डालने हैं तीन मूट्टी इस तरह से हमें तीन सिल्वर कलर के मूट्टी डालने हैं और जो एक क्रिस्टल का रेड कलर का मूट्टी है वो डालना है इसी तरह से हमें ये लाइन पूरा कम्पीट करना है इसमें मैंने दस रेड कलर के डालने हैं क्रिस्टल के पिर्स और ग्यारा वार तीन तीन सिल्वर कलर के मूट्टी डालने हैं हमें अब ये फिक्स करना है starting के जो एक, दो, टीन और ये 4, ये 4 नमबर का जो लाइन है, यहां पर हमें ये fix करना है, 1, 2, 3 और ये 4, यहां पर हमें fix करना है, जो दागा है वो कट करना है यहाँ पे पेहना वाला हमारा जो गोंडा है वो लगा कर हो गया है और हमें दूसरा वाला लगाना है दूसरा वाला गोंडा है इसमें भी हमें एक दो तीन चार, पाथ, छे, साथ, आठ, नौ Happiness और ये दस दस लाल कलर के मनी डालने है और पिकलिए का हमारा है फिर कलर का मनी वो हमें एक ही डालना है जहां हमने तीन डाले हैं लास्ट में हमें इस में एक ही डालना है यहां से एक, दो, तीन, चार यह चाहर नमबर का है यहां पर हमें यह फिक्स करना है देखिए यहां मैंने तीन डाले हैं दस नमबर के जो लाल कलर का जो मनी है दस नमबर का उसके बाद मैंने यहां तीन डाले हैं जो उसके बाद का है उसमें एक ही डाला है और हमें यह धागा यहां पर अच्छे तरह से नॉट लगा के फिक्स करना है एक स्टा जागा हमें एक स्टा जागा में कट करना है जो हमारा तीसरा कूंडा लगेगा इसमें मैंने नौ लाल कलर के जो मनी है वो डाले हैं और दस बार मैंने सिल्वर कलर के डाले हैं एक तो तीन चाग पाँ छे साथ आठ नौ और तस दस बार मैंने सिल्वर कलर के जो होती है हमारे वो डाले तब यहां से एक तो तीन चाग पिचान नंबर का जो लाइन है तहाँ पे मुझे यह फिक्स करने है की पे पिल्वर के यह लाइन है कि मेरी पीसरी लाइन भी पना के हो गए दीसरा रोंडा भी हमारा फिक्स करके हो गया जो इसके आगे का रोंडा है उसमें हमें नौ जो है वो लाल कलर के मनी डालने है और जो वाइट कलर की मनी है वो तीन की जगे हमें एक ही डालने है जैसे मैंने यहाँ पे डाला है तो हमें जो पहला लाइन होगा उसमें तीन डालने है उसके बाद का होगा वो एक ही डालने है जो लाल मनी है वो दो दो लाइन में सेम ह जब आते जाएंगे, जिस तरह से इसमें 10 हैं लाल मनी, इसमें 9 आएंगे दोने में, लेकिन जो वाइट कलर की मूती हैं, मैंने कम कर दिये हैं, जो 3 है, जो 2 राल में मैं एक ही डाला है, इस तरह से हमें अब यह बनाते जाना है, जो नेक्स्ट लाइन है, इसके लिए मैंने, एक, तो, 3, 4, 5, 6, 7, 8, और 9, 9 लाल कलर के ग्रीस्ट्रल के मने हैं वो डाले हैं, जो बाईट कलर का मूद्टी है वो मुझे एक ही डालना है, यहाँ पर इसमें मैने 3 डालने हैं, 99 जो हैं वो क्रीस्ट्ल के मैने डालना हैं, और एक सिर्वर कड़ाला है अब यहां से एक तो तीन चा यह चार नंबर का चुलाइन है यहां पर मुझे यह फिक्स करना है एक्स्ट्रा घागा आप काट सकते हैं और जैसे मैं चुपा रहे हैं इस तेलर से आप यहां पर चुपा भी सकते हैं नेक्स्ट हमारा आएगा इसमें लाल कलर के मूती आठ आएंगे और सिल्वर कलर के तीन आएंगे इसके बाद का जो है उसमें आठ लाल मूती आएंगे और एक ही सिल्वर का आएगा इसी तरह से हमें यह पूरे पट्टी में कंप्लिट करते जाना है सेंटर तक पट्टी है उसके सेंटर तक आना है हमें कि ने यह इस हमंगे मेरे तो टॉटल तेरा नख अ होगे यह मैंने एक तो तिन चार चार रैड कलर के नाजें हैं मरी है एक तो, तिर, चार, पांच पांच बार मैंने तेंतीर मूदी डाले हैं पट करड़ के जो मेरा next line बनेगा 14 नमबर का वो मेरा same ऐसे ही बनेगा क्योंकि यहाँ से एक section होगा और यहाँ से अलग section जो 14 नमबर का मेरा line है तो same बनेगा हमारे जो सेंटर के दो लाइन्स होगी है यहां से एक दो तीन चाँ यहां पे मुझे यह अटच करना है यह मेरा चौदा नंबर का लाइन और तेरा नंबर का लाइन सेम होगा यहां से मेरा अपर left side का section गयाँ यह मेरा right side का complete हो गया है यह तेरा लैंस हो गई यहां पे और यह आगे की जो तेरा लैंस होगी inmीरे left side की होगी इस तरह से आपको पूरा तोरण new Ф electric हे लेना है अगर आपको मेरा एक अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए आपके कमेंट्स मुझे जरूर देजिए थेंक यू खलीज अच्छा के सबस्सक्राइब जूल झाया एको के सबस्राइब